आज हम ऐसे एंकर की बात करने वाले हैं जिनका अक्सर विवादों से ज़्यादा नाता रहा है, जिन्हें तिहाड़ जेल भी जाना पड़ गया था और उन्होंने 2000 के नोट में नैनो चिप भी बताई थी। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं Sudhir Chaudhary के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम Sudhir Chaudhary की पर्सनल लाइफ, उनकी शिक्षा, पुरस्कार, विवादों के बारे में जानने वाले हैं। तो नो बकवास, let's start. नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Rajput. बात कर लेते हैं Sudhir Chaudhary के जन्म के बारे में। Sudhir Chaudhary का जन्म 7 जून उन्नीस सौ चौहत्तर को हरियाणा के होडल शहर के सौंदर नामक गांव में हुआ था। Sudhir Chaudhary एक हिंदू जाट परिवार से है। उनके परिवार के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन कुछ वेबसाइट के मुताबिक फोटो में दिख रहे हैं वो Sudhir Chaudhary के पिता बताए जाते हैं, लेकिन दोस्तों हम इसके लिए 100% श्योर नहीं है। Sudhir Chaudhary की शादी नीति चौधरी से हुई है और उनका एक बेटा भी है। Sudhir Chaudhary ने ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने के लिए दिल्ली विश्वविद्यालय में दाखिला लिया था। ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने पत्रकारिता में डिप्लोमा करने के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ मास कम्युनिकेशन नई दिल्ली में दाखिला लिया। Sudhir Chaudhary बचपन से ही पढ़ाई में अच्छे थे। वो अपने स्कूल और कॉलेज के दिनों में अक्सर वाद विवाद प्रतियोगिता में हिस्सा लिया करते थे। बचपन से ही उन्हें करंट अफेयर में दिलचस्पी थी और वे अक्सर अपने स्कूल और कॉलेज में आयोजित होने वाली वाद विवाद प्रतियोगिता में हिस्सा लिया करते थे। अब बात कर लेते हैं Sudhir Chaudhary के करियर के बारे में। पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रवेश करने से पहले वह एक सिविल सेवक बनना चाहते थे और उन्होंने यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी भी की थी। हालांकि वह परीक्षा पास नहीं कर सके। सुधीर ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में जी न्यूज़ से पत्रकार के रूप में की थी। यह वह समय था जब जी न्यूज़ चैनल नया नया ही शुरू हुआ था। Sudhir Chaudhary एक समाचार एंकर के रूप में चैनल में शामिल हुए और दो हज़ार एक के भारतीय संसद हमले और कारगिल युद्ध सहित प्रमुख कहानियों को कवर किया था। Sudhir Chaudhary उस टीम का हिस्सा थे जिसने आतंकवादी हमले के बाद अटल बिहारी वाजपेयी और परवेज मुशर्रफ के बीच इस्लामाबाद की बैठक को कवर किया था। दो हज़ार तीन में उन्होंने जी न्यूज़ से अपने पद से इस्तीफा दे दिया और हिंदी समाचार चैनल सहारा समय में शामिल हो गए। सहारा समूह द्वारा सहारा समय के शुभारंभ में सुधीर ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने वहां थोड़े समय के लिए काम किया और सहारा समय भी छोड़ दिया और फिर इंडिया टीवी से जुड़ गए। Sudhir Chaudhary ने फिर वहां कुछ समय के लिए काम किया और चैनल के प्रधान संपादक के रूप में लाइव इंडिया में शामिल हो गए। दोस्तों दो हज़ार बारह में Sudhir Chaudhary फिर से जी न्यूज में लौट आए और प्रधान संपादक के रूप में कार्यालय पर कब्जा कर लिया। इसके बाद Sudhir Chaudhary जी न्यूज में DNA को होस्ट करते थे, जो कि बहुत पॉपुलर हुआ। DNA प्रोग्राम के माध्यम से जी न्यूज की लोकप्रियता बहुत बढ़ गई थी और लंबे समय तक वो जी न्यूज में डटे रहे। लेकिन जी न्यूज में 10 साल की अवधि के बाद Sudhir Chaudhary ने जुलाई दो हज़ार बाईस को जी न्यूज को अलविदा कह दिया। ऐसा भी बताया जाता है कि इस्तीफा देने के वक्त Sudhir Chaudhary खुद का चैनल शुरू करना चाहते थे, लेकिन इसके बाद Sudhir Chaudhary ने आज तक ज्वाइन कर लिया और वो आज तक में ब्लैक एंड व्हाइट प्रोग्राम लेकर आते हैं। दोस्तों Sudhir Chaudhary जी न्यूज में रहते हुए रात नौ बजे का प्राइम टाइम शो DNA यानी कि डेली न्यूज एंड एनालिसिस को होस्ट किया करते थे, लेकिन अब इस शो को मीडिया ग्रुप के एक और चैनल जी हिंदुस्तान के एंकर रोहित रंजन होस्ट कर रहे हैं। Sudhir Chaudhary को इस मीडिया टेलीविजन इंडस्ट्री का तीस साल का अनुभव है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं Sudhir Chaudhary के विवादों के बारे में। दोस्तों Sudhir Chaudhary अक्सर विवादों में घिरते रहते हैं। ऐसे में Sudhir Chaudhary के तीन चार विवाद मैं आपको बता देता हूं। पहला है Sudhir Chaudhary पर अवैध पैसे लेने के आरोप लगे थे।
दोस्तों, दिल्ली पुलिस के द्वारा वर्ष 2012 में Sudhir Chaudhary और उनके साथी समीर आहलूवालिया को अवैध पैसे लेने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था और यह आरोप सुधीर पर उद्योगपति, बिजनेसमैन और कांग्रेस सांसद नवीन जिंदल ने लगाए थे। जिंदल समूह के मालिक नवीन जिंदल ने बताया कि Sudhir Chaudhary ने कोयला घोटाले से संबंधित उनकी खबरों के प्रसारण को रोकने के लिए सुधीर और उनके साथी समीर ने 100 करोड़ रुपए की मांग की थी। इन आरोपों के चलते सुधीर और समीर को दिल्ली की तिहाड़ जेल में चौदह दिन हिरासत में बिताने पड़े, परंतु बाद में कोर्ट द्वारा जमानत मिलने पर सुधीर जमानत पर छूट गए। दूसरे नंबर पर बात करते हैं टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने लगाए थे पेड न्यूज के आरोप। तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा ने जी न्यूज और इसके प्राइम टाइम शो के एंकर Sudhir Chaudhary पर गलत और भ्रामक न्यूज को प्रसारित करने के आरोप लगाए। आपको बता दें कि Sudhir Chaudhary ने अपने प्राइम टाइम शो में बताया था कि महुआ मोइत्रा ने देश की संसद में भाषण देते हुए साहित्यिक चोरी की है, जो कि एक गलत खबर थी। बाद में Sudhir Chaudhary ने अपने ऊपर लगे सभी आरोप के लिए माफी भी मांगी। तीसरे नंबर पर कोरोना काल पर एक धर्म विशेष को बदनाम करने का आरोप भी Sudhir Chaudhary पर लग चुका है। दोस्तों, आपको बता दें कि देश में कोरोना काल के समय एक खास जाति के धर्म के लोगों को लक्षित कर बदनाम करने का आरोप Sudhir Chaudhary पर लग चुके हैं। इन्होंने तबलीगी जमात को कोरोना को फैलाने का कारण बताकर अपने न्यूज चैनल पर प्रसारित किया, जो कि जांच होने पर गलत पाई गई। संबंधित मामले को कोर्ट में ले जाने पर ऐसे खबरें चलाने वाले चैनल पर कोर्ट के द्वारा कार्रवाई के आदेश दिए गए। नंबर फोर, Sudhir Chaudhary नोटबंदी के समय भी विवाद में फंसे थे। उन्होंने 2000 रुपए के नोट के बारे में एक फर्जी खबर दिखाई थी। उन्होंने कहा था कि 2000 रुपए के नोट में एक नैनो चिप लगा रहेगा, जिससे नोट छुपाने के बाद भी पता लग जाएगा कि वह कहां छुपाया गया है, लेकिन यह बात झूठ हुई थी।
हजार रुपए के हर एक नोट पर एनजीसी यानी नैनो जीपीएस चिप लगा हुआ होगा।
और इसके बाद Sudhir Chaudhary पर काफी मीम्स भी बने थे। दोस्तों, ये तो हो गए इनके विवाद। अब Sudhir Chaudhary के सम्मान के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो Sudhir Chaudhary अक्सर controversy में रहे, लेकिन उनको कई क्षेत्र में अवार्ड भी मिले। Sudhir Chaudhary को 2013 के लिए हिंदी प्रसारण श्रेणी में पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए रामनाथ गोयनका पुरस्कार मिल चुका है। उन्होंने दिल्ली की 16 दिसंबर की सामूहिक बलात्कार पीड़िता के दोस्त के साथ अपने साक्षात्कार के लिए पुरस्कार जीता था। दोस्तों, ये थी Sudhir Chaudhary की biography. कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप नेक्स्ट biography किसकी देखना पसंद करते हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद।